हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक हेयरलाइन बाल्डनेस, जैसे कि फ्रंटल बाल्डनेस होता है, कोने से जो हेयर चले जाते हैं, उस बाल्डनेस से लगा के एक शानदार हेयरलाइन की जर्नी दिखाने वाला हूँ, जो कि सिर्फ पाँच महीने की होने वाली है और बहुत ही शानदार रिजल्ट इनके आए। दोस्तों जैसा कि हम सब जानते ही है, एक अच्छे लुक के लिए अच्छे हेयर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सब कुछ हो फिर भी अगर हेयर अच्छे नहीं है तो सब चीज़ वहाँ पे ख़राब हो जाती है। तो इसी तरह का बाल्डनेस की एक केस स्टडी मैं लाया हूँ आज के इस वीडियो में, जिसमें आप देखेंगे इनको जो हेयरलाइन के लिए बाल्डनेस आया था, फ्रंटल हेयर लॉस हुआ था जो इनका, उसके लिए ट्रांसप्लांट किया गया। उसके बाद में इनको कितने शानदार रिजल्ट मिले, आप देख सकते हैं कि इनका कितने अच्छे हेयर हो गए hair transplant के बाद में। जैसे कि शुरुआत में हमने कुछ फ़ोटोज़ देखे जिसमें हमने देखा था कि इनका बाल्डनेस कैसा कैसा था और किस तरह से इनका रिजल्ट आया, वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। इसमें इनको कितने ग्राफ लगे, कितना खर्चा आया और क्या-क्या करना पड़ा, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों जैसा कि मैं अपने वीडियोस में बताते रहता हूँ किस तरह से कोई बाल्ड रहता है और बाद में किस तरह से उनके हेयर अच्छे हो जाते हैं, क्या-क्या उन्होंने करा। आपको भी किसी तरह की कोई हेल्प लगे है ना, hair transplant की अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं या फिर और कुछ भी आपको हेल्प लगे, डॉक्टर कैसे सिलेक्ट करें, एक अच्छा Clinic सिलेक्ट करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अच्छा Clinic कैसे सिलेक्ट करें और बजट hair transplant कैसे हो सकता है, वो सब कुछ मैं बताता हूँ। आपको कुछ पर्सनली हेल्प लगे तो ले सकते हैं, नंबर इसीलिए मैं दे देता हूँ। ये मेरा नंबर है, व्हाट्सअप या कॉल दोनों आप इस पर कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो इनके बाल्डनेस की कंडीशन हम देख लेते हैं, जो कि हमने शुरुआत में एक फ़ोटो दे रखा था और अभी हम देख सकते हैं डिटेल में। इनमें हम इनकी हेयर की कंडीशन देख सकते हैं किस तरह से थी। ये इनकी बिफोर hair transplant की कंडीशन थी। बाल्डनेस देखिए, बीच में अगर हम इन हेयर को हटा दें तो लगभग हाफ हेड तक इनका हेयर लॉस हो चुका था, है ना, हाफ हेड तक खाली हुआ था, क्योंकि बीच में कुछ हेयर थे। जब इनको लंबे करते हैं हम इस तरह से रख लें, इस साइड को रख लें या बीच में से हेयर स्टाइल निकाल लें तो वो दोनों साइड को कवर कर देगा। बट जब हम बाइक से जाएंगे या हवा चलेगी या फिर कहीं भी ऐसा है जहाँ पे बाल हवा में उड़ने की संभावना रहे, वहाँ पे दोनों पीछे चले जाएंगे और वो गंजापन सामने से दिखेगा, जो कि इन फोटोज़ में देख सकते हैं। तो कुछ इस तरह का इनका बाल्डनेस था बिफोर hair transplant. इसके बाद इनका hair transplant हुआ, जो कि हम इन फोटोज़ में देख सकते हैं। Hair transplant किस तरह से किया गया आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा शानदार इनका hair transplant किया गया, आप देख सकते हैं, क्योंकि आने वाला रिजल्ट इसी पे डिपेंड करता है कि आपका ट्रांसप्लांट किस तरह से हुआ है ना। अगर hair transplant अच्छे से किया जाए, हेयरलाइन को टोटली नेचुरल बनाया जाए, उस चीज़ का ध्यान रखा जाए, जैसे हेयरलाइन में सिंगल हेयर ग्राफ्ट लगाया जाए और इसके बाद में हेयरलाइन को नेचुरल बनाया जाए, ग्राफ को थोड़े आगे पीछे कुछ इस तरह की वो आर्टिफिशियल नहीं लगे और नेचुरल लगे, जैसे कि एक आम व्यक्ति की होती है जिनके हेयर पहले से अच्छे हो। तो कुछ इसी तरह का इनका hair transplant होता है, जो कि हम इन फोटोज़ में देख सकते हैं। इनका hair transplant जिस Clinic से होता है उसका नंबर भी मैंने इन फोटोज़ के साथ में मेंशन कर दिया। आप Clinic से कुछ डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो डायरेक्टली भी ले सकते हैं।
इसके बाद में दोस्तों जब इनका Hair Transplant हुआ और जब किसी का भी Hair Transplant होता है तो 10 दिन मेन होते हैं, इसमें केयर पार्ट थोड़ा होता है। आप अच्छे से केयर करेंगे तो आने वाला रिजल्ट आपका बहुत ही ज़्यादा शानदार होगा और किसी तरह की कोई दिक्कत परेशानी आपको Hair Transplant में नहीं आएगी। थोड़ा सा केयरिंग पार्ट रहता है सिर्फ 10 दिन का, इसके बाद में कोई केयरिंग पार्ट होता ही नहीं है, बहुत ही बेसिक होता है, बहुत ही आसान होता है। आप डेली लाइफ डेली लाइफ के साथ में फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि 10 रोज़ बाद आपका सातवें आठवें रोज़ या दसवें रोज़ हर Clinic के अकॉर्डिंग अलग अलग होता है। यहाँ पे लगभग 7 से 8 रोज़ में हेड वॉश हो जाता है, जिसके बाद आपके हेयर तो सेट हो ही जाते हैं, क्योंकि हेयर हेयर सेट होते हैं जो आपको नए Hair Transplant करके लगाए गए नए हेयर जो सिर के पीछे से लेते हैं, दाढ़ी से भी लिए जा सकते हैं, चेस्ट से भी लिया जा सकते हैं, अंडर आर्म से भी लिए जा सकते हैं, मतलब बॉडी पार्ट के हेयर कहीं से भी लिए जा सकते हैं, पर हाथ के बोले कोई पैर के नहीं लिए जा सकते। आप देख सकते हैं कितने पतले हेयर होते हैं मेरे भी हाथ पे, ये सर्वाइव भी नहीं करेंगे और लगाना Transplant में अच्छी चीज़ नहीं होगी, क्योंकि ये तो चले जाएंगे, कुछ दिन रहेंगे और गिर जाएंगे, तो इसीलिए हेयर हाथ के पैर के नहीं लेते। मेरे बहुत से सब्सक्राइबर बोलते हैं हम सिर के पीछे से नहीं देना चाहते, उनके सिर के पीछे का एरिया बहुत अच्छा होता है, फिर भी बोले बीएड से ले सकते क्या? बीएड से ले जाते हैं पर वो क्राउन में, हेयरलाइन में नहीं लिए जाते, क्योंकि हेयरलाइन फिर अच्छी नहीं लगी। क्योंकि आप देखेंगे आपके सिर के ऊपर के हेयर होते हैं और जो बीएड के हेयर होते हैं थोड़ा सा चेंजेस होता है, ज़्यादा नहीं होता है। और अगर क्राउन में भी लगाते हैं, अगर सिर के पीछे अवेलेबल हो तो दोनों को मिक्स करके लगाया जाता है। अगर फुल बाल्डनेस है तो वो अच्छा लुक देगा, है ना, वहाँ पे मैच कर जाते हैं। बट टोटली हेयरलाइन में ये लगा देना बहुत बड़ी गलती होगी, क्योंकि हेयरलाइन वो नेचुरल नहीं लगेगी, बहुत ही गंदी दिखेगी। तो हेयरलाइन के लिए बीएड के हेयर जहाँ तक वो कम ही इस्तेमाल करते हैं, या फिर ना के बरोबर, या फिर बहुत ही ज़्यादा किसी का कोई डोनर ही नहीं बचा, सिर्फ बीएड है, तो वहाँ पे शायद किए जा सकते हो, है ना, अदरवाइज यहाँ के नहीं लेते हैं। अब दोस्तों देख लेते हैं इनके 5 महीने बाद की कंडीशन कुछ इस तरह से इनकी कंडीशन है आफ्टर 5 मंथ हेयर की देख सकते हैं। टोटली लुक जो इनका चेंज हो गया और कितना शानदार लुक हो गया आप इस वीडियो में देख सकते हैं। लाइव दिखा रहा हूँ मैं आपको, देखिए कितनी अच्छी कंडीशन है, इनके खुद के फोटोज़ है, एक वीडियो भी है जो वीडियो के आखिरी में लगाएंगे, इसी वीडियो के अंत में लगाएंगे इनका वीडियो, जिन्होंने बताया इनका एक्सपीरियंस Hair Transplant को लेके। तो आप कंडीशन देखते हैं कितनी चेंज हो गई। तो इसीलिए कहा था ये जर्नी जो है एक बाल्डनेस से लगा के एक अच्छी हेयरलाइन की जो है जर्नी थी। आपको इनकी हेयरलाइन कैसी लगी, इनका रिजल्ट कैसा लगा बताना कमेंट करके। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। तो अच्छा लुक जो है Hair Transplant के बाद में आ चुका है। डेंसिटी देखो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और हेयरलाइन देखो टोटली नेचुरल नज़र आ रही है। थोड़ा सा जूम करके आपको बताता हूँ, तो देखिए आप वीडियो भी लगाते हैं तो थोड़ा सा देखिए कितनी ज़्यादा शानदार हेयरलाइन बनी और लोग देखिए टोटली चेंज हो गया, जैसा कि मैंने वीडियो में आपको शुरुआत में बताया था। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और जो वीडियो में जानकारी दी गई वो भी अच्छी लगी होगी। इससे अगर कोई बाल व्यक्ति और जो व्यक्ति देख रहा है और बहुत ज़्यादा परेशान होगा बाल्डनेस से, उनको होप तो मिली होगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो कर लो दोस्तों, क्योंकि इसी तरह के मेरे वीडियो इस चैनल पर आते रहते हैं। ग्राफ की बात करूँ तो ग्राफ इनको लगाए गए थे 3000 हेयर ग्राफ लगाए गए थे इनके Hair Transplant में, और जो है इनका एफ यू ई टेक्निक से Hair Transplant हुआ था। कॉस्ट लगी थी ट्वेंटी रुपीज़ पर ग्राफ्ट। Clinic की लोकेशंस क्या क्या है वो अगर पूछना है तो आप मुझसे कुछ हेल्प लेना चाहते हैं, नंबर इसलिए दिए तो वो भी ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, मिलता है आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।